तो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, हाँ जी गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। तो फ्रेंड्स आज हम लोग जीके के एमसीक्यू करने वाले हैं, जैसा कि प्रत्येक साढ़े नौ बजे से आपका क्लास होता है। तो आज दोस्तों आज हम लोग कितना क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने वाले हैं, 159 तक करेंगे, ठीक है, 159 तक करेंगे दोस्तों। तो आप सभी लोग जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दिया और आप लोग रेडी होकर के रहिएगा हमारी इस क्लास में साढ़े नौ बजे, ठीक है। जीके का टेस्ट दोस्तों यानी कि कह सकते हैं एक तरह से प्रैक्टिस प्रतिदिन साढ़े नौ बजे रात में होता है। मैं ये टाइम इसलिए रखा हूँ ताकि इस टाइम में लड़के लोग और लड़कियाँ लोग दोनों लोग जुड़ जाए, ठीक है। साढ़े नौ बजे के बाद सभी लोग आ जाते हैं घर पे, जिनके मम्मी पापा सबको ही आ जाते हैं, और उस टाइम में आप लोग मोबाइल लेकर के हमारे साथ प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो जल्दी जल्दी से आप सभी लोग वीडियो को शेयर कर दिया, और जो लोग हमारे चैनल पे पहली बार है, नए हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लीजिए ताकि आपको प्रत्येक क्लास का Paramedical से रिलेटेड नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और प्रत्येक क्लास का पीडीएफ साथ में क्यूज लेने के लिए आप लोग हमारे Telegram चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आप लोग Telegram पे सर्च कर लेना Total_Learning तो आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू हो गया। देखिए क्वेश्चन नंबर 131 आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, कहता है 130 तक हम लोग पिछले वीडियोस में कर लिए हैं, सीरीज बन गया है, प्लेलिस्ट बन गया। बहुत सारे विद्यार्थी लोग कह रहे थे सर कि प्लेलिस्ट बना दीजिए, तो प्लेलिस्ट मैंने बना दिया, जाकर के आप लोग देख सकते हो। चलिए क्वेश्चन नंबर 31 से शुरू करते हैं। किसने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया तथा जैकोबिन क्लब का सदस्य बना? हाँ जी, किसने स्वतंत्रता का वृक्ष लगवाया और जैकोबिन क्लब का सदस्य बना? ऑप्शन नंबर ए है Tipu Sultan, option number B है सवाई जयसिंह, ऑप्शन नंबर सी है चीनी किलच, ठीक है, चीनी किलिच खां, ऑप्शन नंबर डी है रंजीत सिंह। कौन था जी जो कि स्वतंत्रता का वृक्ष भी लगाया और साथ में जैकोबिन, ठीक है, जैकोबिन एक क्लब था उसका सदस्य भी बना था। तो आप सभी लोग उत्तर करिएगा, आशा है कि आप सभी लोग पूरा बढ़िया से उत्तर करिएगा। चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर देखते हैं, देखते हैं राइट आंसर, सभी लोग उत्तर करिएगा। मैं प्रत्येक क्लास में जैसा कि बोलता हूं कि आप लोग जितना जल्दी क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश करो, ठीक है। तो देखिए वो कौन था जी, तो वो था टीपू सुल्तान, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। जो लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो भाई उनका राइट है, बहुत अच्छा, तैयारी जबरदस्त कर रहे हो। चलो, और जिनको नहीं पता है तो वो लोग याद कर लेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 132 आ गया, कहता है भारत में मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की? हाँ जी लगता है, हाँ ये क्वेश्चन आपको 2019 में पूछा गया है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको 2019 में पूछा गया है, देख लेना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन निकाल करके मिल जाएगा आपको। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सभी लोग उत्तर करिए। भारत में मनसबदारी प्रथा की शुरुआत किसने की थी जी?
चलिए दोस्तों देख लेते हैं आंसर, चलिए देख लेते हैं। तो वो था अकबर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। और न्याय की घंटी कौन था? जहांगीर था। ये सब ध्यान रखना है, पिछले क्लास में हम लोग किए हुए थे। चलिए क्वेश्चन नंबर 133, क्वेश्चन नंबर 133 कहता है भारत में सर्वप्रथम कौन यूरोपीय व्यापारी आया था? हाँ जी, भारत में सर्वप्रथम कौन यूरोपियन व्यापारी आया था जी? ऑप्शन नंबर ए है पुर्तगाली, ऑप्शन नंबर बी है अंग्रेज, ऑप्शन नंबर सी है डच, ऑप्शन नंबर डी है फ्रांसीसी। सर्वप्रथम बात हो रहा है यूरोपियन, यूरोपियन। देखिए आप सभी को ध्यान होना चाहिए, मैंने बताया था सर्वप्रथम यूरोपियन व्यापारी को हम लोग क्या कहते थे? पुर्तगाली। तो पुर्तगाली आया था और भारत की खोज भी पुर्तगाली ने किया था, ठीक है। कौन था? तो वास्को डी गामा, याद करना वही पुर्तगाली था, ठीक है ना। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 134 कहता है भारत में आने वाला पहला पुर्तगाली व्यापारी था। पहला पुर्तगाली व्यापारी कौन था? अब ये तो बता दिया यार, ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा वास्को डी गामा, है ना। कौन था? तो वास्को डी गामा ही था जो कि आया था, भारत का खोज भी इसे माना जाता है। कोलंबस अमेरिका की खोज किया था चौदह सौ बानवे में, चौदह सौ अंठानवे में भारत का खोज इसने किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 135 आ गया है, जल्दी से फटाफट आंसर करिए। कहता है पुर्तगालियों ने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल आदिल शाह से गोवा कब छीना गया? यानी कि पुर्तगाली ने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा को छीन लिया था, लेकिन कब छीना था ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है 1508 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी है 1509 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी है 1510 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर डी है 1516 ईस्वी में। कब छीना था भैया? हाँ जी, जबरदस्त जबरदस्त क्वेश्चन आ रहे हैं, तो सभी लोग एकदम सही सही आंसर देने की कोशिश करिए। प्रत्येक जीके के टेस्ट में दोस्तों आप लोग टारगेट रखिए कि आज का सीरीज में हम लोग पूरा में पूरा सही बनाएं, ताकि आपसे क्या होगा, अगर टारगेट रखिएगा पूरा में पूरा सही बनाने का तो कम से कम आपको गलती कितना होगा मालूम है, एक से दो को गलती होगा यदि टारगेट रखोगे तो। सीरीज बाय सीरीज में लेकर के चलना हो, ठीक है, सीरीज बाय सीरीज, जैसे जैसे शासन हुआ था ना वैसे वैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते चल रहा है। ये नहीं है कि पहले मौर्य वंश आया तो उसके पहले हम लोग क्या कर दिए, मुगल वंश का पहले ऑब्जेक्टिव कर दिए, ठीक है, मौर्य वंश का पहले कर चुके थे तब मुगल वंश का आया, ठीक है ना। तो आप लोग भी तैयारी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं कब छीना था भाई, कब छीना था? छीना था तो वो था 1510 ईस्वी में, ठीक है। गोवा यूसुफ पट आदिल शाह से 1510 ईस्वी में पुर्तगाली ने छीन लिया था, याद रखिएगा। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर 136 कहता है जेम्स प्रथम का राजदूत कौन, सॉरी जेम्स प्रथम का राजदूत जो जहांगीर के दरबार में आया था कौन था? हाँ जी, जेम्स प्रथम का राजदूत कौन था जो कि जहांगीर के दरबार में आया था? देखिए अब यहाँ पर से एक और क्वेश्चन मैं बना दूंगा। देखिए पहले इसका आंसर बता दो। Option number A Barbosa, option number B है father Thomas, option number C है Robert Clive, option number D है सर टॉमसन रो। हाँ जी, कौन था जो कि जेम्स प्रथम का राजदूत भी था और वो किसके शासनकाल में आया था? तो जहांगीर के। ठीक है, तो यहाँ से देखिए किस किस टाइप के क्वेश्चन बनेंगे, पहले आंसर देख लेते हैं। तो आप सब लोग उत्तर करिए पहले आंसर। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, आंसर देख लेते हैं यहाँ पे। तो आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा सर टॉमस रो। ठीक है, सर टॉमस रो जो थे वो जेम्स प्रथम के राजदूत थे और जहांगीर के दरबार में आया था। अब देखिए क्वेश्चन इस टाइप से भी पूछेगा कि सर टॉमस रो किसके दरबार में या किसके शासनकाल में आए थे, इस टाइप से भी क्वेश्चन आएगा तो आपको पता है जहांगीर के। या क्वेश्चन इस तरीके से कर दे कि सर टॉमस रो जो कि जेम्स प्रथम का राजदूत था वह किस मुगल वंश के शासक के समय आया था, तो याद रखना चाहिए जहांगीर के। और कह सकता है कि जेम्स प्रथम का राजदूत कौन था, तो सर टॉमस रो। याद रखना, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं भैया, तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा, सर टॉमस रो। चलिए अगला क्वेश्चन है, हम प्रिपेयरिंग बहुत अच्छा से रखना दोस्तों, Paramedical का प्रिपेयर बहुत अच्छे से रखना। चलिए कहते हैं कलकत्ता यानी कि आधुनिक नाम यानी कि नया नाम कोलकाता नगर की नींव किसने डाली थी, यानी कहने का मतलब है कोलकाता की नींव किसने डाली थी दोस्तों। और आपको पता होना चाहिए कोलकाता में ही सबसे पहले न्यायालय की स्थापना हुई थी। ठीक है, मैंने ऐसा क्वेश्चन कम्युनिटी में भी और क्विज टेस्ट में भी डाला था जो कि लूसेंट से था। ठीक है, तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। हाँ जी, क्या होगा आंसर, आप सब लोग कमेंट करते रहना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जॉब चाणक्य। ठीक है, जॉब चाणक्य थे जो कि कलकत्ता नगर की नींव डाले थे, यानी बेस को बनाए थे। ठीक है, याद कर लीजिए, सब सब याद करने वाला है दोस्तों, क्योंकि जीके आपको याद करने वाला है। याद कैसे करना है जब आप लोग पढ़िएगा, जैसे कि आज हमने लूसेंट, जैसे कि मैंने लगातार सीरीज में बता रहा हूँ, आप लोग थ्योरी उसका पढ़ लो लूसेंट, और यहाँ पे हमारे साथ वीडियो में प्रैक्टिस करो। इससे क्या होगा कि आपको जो पढ़े हुए उसको अटेम्प्ट करने की क्षमता आ जाएगी, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमसे टच हो रहा है या नहीं। अगर नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं, फिर से उसको पढ़ो, फिर से पिछला वीडियो देखो, फिर से ट्राई करो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देने का। अब की तो लाइव सेशन तो बंद रहेगा, लेकिन आपकी क्या करना, क्वेश्चन आएगा अपने से आंसर देना, ईमानदारी पूर्वक अपने से आंसर करना, कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 138 आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना कब की गया? हाँ जी, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी, जल्दी से बताओ।
ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर देख लेते हैं। आपको सभी को पता होगा ऑप्शन नंबर ए सोलह सौ ईस्वी में, ठीक है। कब हुआ था? सोलह सौ ईस्वी में हुआ था। और दोस्तों ईस्ट इंडिया जो कंपनी थी वो कहाँ पे लागू किया गया था, ये कहाँ पे आया था, तो आपको पता होना चाहिए कहाँ पे आया था। आप लोग कमेंट में जवाब दो पहले, ईस्ट इंडिया कंपनी कहाँ पे आया था, जल्दी से बताओ तो, जल्दी से बता दो ईस्ट इंडिया कंपनी कहाँ पे आया था। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कहाँ पे, तो सूरत में, ठीक है, सूरत में आया था जो कि गुजरात में है, ठीक है। कहाँ पे है? गुजरात में, याद रखना, ये सब क्वेश्चन को याद रखना। यहाँ पे टाइपिंग अच्छा से नहीं हो पा रहा है, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी कहाँ है? तो सूरत के गुजरात में। और, और इसका जो मतलब कि बेनिफिट प्राप्त हुआ था, देखिए कोई भी कंपनी मतलब शुरू करेगा तो ये तो नहीं है कि मतलब शुरू करता ही उसको फायदा होने लगेगा, ऐसा तो नहीं है। तो दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी को 12 साल बाद, कितना साल बाद? 12 वर्ष बाद इसको बेनिफिट प्राप्त हुआ था, यानी कि एक तरह से समझो अब उसका चलने लगा। 1600 ईस्वी में स्थापना हुआ, यानी कि 1612 ईस्वी में इसको अब बेनिफिट प्राप्त होने लगा, यानी कि 1612 ईस्वी में ये अब ईस्ट इंडिया कंपनी अपना पर फैलाने के लिए मजबूत हो गया और इसी कारण से पर फैलाने लगा, बढ़ते गया बढ़ते गया और इसी कारण हमारे भारत में अंग्रेजी शासन बढ़ने लगा, ठीक है। इसी कंपनी के कारण अंग्रेजी शासन आया था, नहीं तो नहीं आ पाता और हम लोग उतना साल तक कहें तो गुलाम नहीं होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस कहता है अंग्रेज एवं फ्रांसीसियों के बीच निर्णायक वांडीवास का युद्ध कब हुआ? हाँ जी, अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के बीच निर्णायक वांडीवास का युद्ध कब हुआ था दोस्तों? अब ये वाला युद्ध हुआ था ना, तो इसमें भारत के जो आज़ाद हुआ था, भारत आज़ाद, उस समय इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा था, ठीक है, इस युद्ध के कारण। और ढेर सारा युद्ध है, बहुत सारा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस कहता है अंग्रेज एवं फ्रांसीसियों के बीच निर्णायक वांसी, ठीक है, वांडीवास, सॉरी वांडीवास युद्ध कब हुआ था? तो देख लेते हैं आंसर दोस्तों इसका, है ना, आंसर देख लेते हैं। तो कब हुआ था? तो वो हुआ था 1760 ईस्वी में। आप सभी लोग याद कर लीजिए कब हुआ था, तो 1760 ईस्वी में हुआ था। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए एक विद्यार्थी साइंस की क्लास में ये पूछ रहे थे कि सर क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में भी होता है या हिंदी मीडियम में भी होता है? तो दोस्त मैं बता देता हूँ, क्वेश्चन आपका किसी भी क्वेश्चन, किसी भी एग्जाम को दे रहे हो, एसएससी, रेलवे, एनटीपीसी की कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो, आपको वहां पे क्वेश्चन हिंदी में भी रहेगा और इंग्लिश में भी रहेगा। याद रखना हमेशा हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेगा, और कोई भाषा में रहे या ना रहे, लेकिन हिंदी और इंग्लिश में कोई भी स्टेट में चल जाओ रहेगा तो रहेगा, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पे आपको प्रीमियर क्लास मिल रहा है, लाइव क्लास नहीं मिल रहा है। मैं लाइव क्लास जल्दी नहीं लेता हूँ, ठीक है। प्रीमियर क्लास है, आप लाइव के जैसा हमारे साथ कर सकते हो, कॉपरेट करना, ठीक है। तो आप सभी लोग को जो प्रश्न पूछना है आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं उसका उत्तर देने के लिए जारी हूँ और मैं कमेंट का रिप्लाई भी कर दूंगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 140 कहता है प्लासी की लड़ाई किन दो पक्षों के बीच हुई थी? जो प्लासी की लड़ाई हुई थी दोस्तों, जैसा कि कम्युनिटी में डाला था, प्लासी की लड़ाई कब हुआ था? प्लासी की लड़ाई कब हुआ था? तो सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? तो सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। आप सभी लोग उत्तर भी बताए थे। तो इसमें किन किन देशों के बीच में युद्ध हुआ था? तो जल्दी से आप सभी लोग बता दीजिए आंसर। तो चलिए जल्दी जल्दी से आप सभी लोग आंसर बताइए जी। हाँ जी, तो चलिए देखते हैं इसका आंसर दोस्तों। इसका आंसर देख लेते हैं 140 का। तो वो कौन था? सिराजुद्दौला एवं अंग्रेज के बीच हुआ था। प्लासी की लड़ाई किसके किसके बीच में हुआ था? तो सिराजुद्दौला एवं अंग्रेज के बीच हुआ था, यानी कि बी ऑप्शन सही हो जाएगा। हाँ जी, बी वाले का 100% राइट है। चलिए अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 141 आ गया, कहता है प्रारंभ में यूरोपियन व्यापारी की रुचि किसके व्यापार में अधिक थी? हाँ जी, जो प्रारंभ में यूरोपियन आए थे वो लोग किस व्यापार के लेकर के अधिक रुचि में थे, इंटरेस्टेड थे कि ये व्यापार करेंगे तो हमारा चल जाएगा। ऑप्शन नंबर ए है मसाले, ऑप्शन नंबर बी है सूती वस्त्र, ऑप्शन नंबर सी है नील और ऑप्शन नंबर डी है अफीम। हाँ जी, किसका हुआ था, किसका सोच करके आए थे दोस्तों? आप सभी लोग पूरा क्वेश्चन का उत्तर देने की कोशिश करना। तो चलिए देख लेते हैं दोस्तों आंसर इसका। तो वो इसका आंसर हो जाएगा मसाले की, ठीक है। मसाले का व्यापार करने के लिए आए थे यूरोपियन व्यापारी यानी कि पुर्तगाली, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 142 आगे आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है बंगाल में द्वैध शासन की नींव किसने रखी? हाँ जी, जो बंगाल था उसमें द्वैध शासन की नींव किसने रखी थी? ऑप्शन नंबर ए है Warren Hastings, option number B है Mir Jafar, option number C है Robert Clive, option number D है कॉर्नवालिस, ठीक है, कॉर्नवालिस। कौन थे जी? हाँ जी, बंगाल में द्वैध शासन की नींव किसने रखी थी? जल्दी से आप लोग आंसर बता दीजिए। हाँ जी, बहुत सारे एमसीक्यू करने वाले दोस्तों, आप सभी का बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस होगा, तो आप सभी लोग चैनल के साथ बने रहिए और इस वीडियो के साथ भी अंत तक बने रहिए, मैं तो यही कहूँगा। और जो लोग छोड़ के जा रहे हैं उनको जाने दीजिए, वो ना इधर के रहते हैं ना उधर के रहते हैं, ठीक है। तो किसी भी वीडियो को आप देख रहे हो, चाहे मेरा देख रहे हो चाहे अदर टीचर्स का देख रहे हो, तो आप लोग उसको पूरा देखने की कोशिश करना, तभी जा कर के आपको अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए इसका राइट आंसर देख लेते हैं।
तो चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉल आ गया था दोस्तों तो उसको छोड़ देते हैं। चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, बंगाल में द्वैत शासन की नींव किसने रखी थी? बंगाल में दो शासन करने वाला का नींव किसने रखा था? तो यहाँ पे देख लेना, जो लोग जो लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं रॉबर्ट क्लाइव, उनका राइट है। बहुत अच्छा, क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा दोस्तों। आप लोग वीडियो को शेयर और लाइक नहीं करते, अगर शेयर और लाइक तो करना चाहिए, शेयर और लाइक दबा के करो, दबा के लाइक और शेयर करो। चलिए क्वेश्चन नंबर 143 आ गया, कहता है क्वेश्चन नंबर 143, बंगाल में द्वैध शासक को किसने समाप्त किया? अब देखिए शुरू किया था रॉबर्ट क्लाइव ने, अब समाप्त कौन किया था दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए है Warren Hastings, option number B है Lord Cornwallis, option number C है Lord Wellesley, option number D उपयुक्त में से कोई नहीं। कौन है जी? आंसर बता दीजिए आप लोग, आप लोग आंसर जल्दी से बता दो। कौन द्वैत शासन को बंगाल में जो द्वैत शासन चल रहा था उसको समाप्त कर दिया था? तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आंसर आप सभी लोग मिलाइएगा। जो लोग ऑप्शन नंबर एक कर रहे हो बहुत अच्छा, उनका राइट है वारेन हेस्टिंग्स, ठीक है। वारेन हेस्टिंग्स थे जो कि बंगाल में द्वैत शासन प्रक्रिया को समाप्त किए थे। अब देखिए, अब देखिए आ गया ना कलकत्ता में क्वेश्चन नंबर 144 कहता है कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? ये क्वेश्चन भी मैं कम्युनिटी में डाल चुका हूं दोस्तों, और ये क्वेश्चन आपको लूसेंट से डाला था। जब मैं लूसेंट ऐसे ही पढ़ रहा था तो देखा कि ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको मैंने कम्युनिटी में डाल दिया था, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए है सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी, ऑप्शन नंबर बी है सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी, ऑप्शन नंबर सी है सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी, ऑप्शन नंबर डी है सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। क्या मतलब कि कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है। कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, याद कर लेना। चलिए, और कम्युनिटी में ये भी क्वेश्चन डाला था कि प्रथम मतलब कि कौन थे जो न्याय होते हैं ना, न्याय करने वाले न्यायाधीश, प्रथम कौन थे? इसमें क्या था, इसमें तीन गो न्यायाधीश थे, ठीक है, चार गो न्यायाधीश, एक गो मुख्य न्यायाधीश होता था और उसके नीचे तीन गो रहते थे, ठीक है, उसके नीचे तीन गो रहते थे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 145 कहता है सहायक संधि किसने लागू की? हाँ जी, जल्दी जल्दी से आप सभी लोग भड़ास निकाल दो, जो जो लोग सुबह में पढ़े थे उसका भड़ास इस, इन सभी क्वेश्चन पे निकालना है। सहायक संधि किसने लागू की? ऑप्शन नंबर ए है Lord Wellesley, option number B है Lord Dalhousie, option number C है Lord Curzon, option number D है लॉर्ड कॉर्नवालिस। हाँ जी, क्या होगा राइट आंसर? ठीक है, 145 का क्या होगा राइट आंसर जी, सहायक संधि किसने लागू की? तो चलिए दोस्तों मिलाइएगा सभी लोग, कौन थे वो? तो वो थे लॉर्ड वेलेजली, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो बता रहे हैं उनका राइट है, कौन हो जाएगा? लॉर्ड वेलेजली, याद कर लेना, ठीक है, क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 146 की ओर। क्वेश्चन नंबर 146 कहता है सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला पहला राज्य था। हाँ जी, जो सहायक संधि किनके द्वारा लागू किया था? डॉल, लॉर्ड वेलेजली के द्वारा जो लागू किए उनके द्वारा किस राज्य ने हस्तक्षेप किया था, यानी कि थोड़ा सा मानने से इनकार कर दिया उसको कह सकते हैं, मतलब कि लागू नहीं करेंगे, मतलब ऐसा कुछ कुछ बात हुआ। तो किस राज्य ने किया था? ऑप्शन नंबर ए है हैदराबाद, ऑप्शन नंबर बी है मैसूर, ऑप्शन नंबर सी है तंजौर, ऑप्शन नंबर डी अवध। हाँ जी, क्या होगा राइट आंसर? आप लोग बताओ जल्दी से, जल्दी से कमेंट करके बताओ। सहायक संधि पर हस्ताक्षर, ठीक है, हस्ताक्षर करने वाला पहला राज्य, सॉरी यहाँ पे हस्तक्षेप नहीं, हस्ताक्षर करने वाला, यानी कि सबसे पहले इसको लागू किस राज्य में किया गया था ये पूछ रहा है। सॉरी दोस्तों गलत हो गया। सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला पहला राज्य, यानी कि उसके सपोर्ट में, ठीक है, उसके सपोर्ट में कौन किया था? तो देखिए यहाँ पे इसका right answer option number A हो जाएगा हैदराबाद। सबसे पहले कहाँ पे लागू किया गया था ये भी क्वेश्चन आ सकता है। सहायक संधि सबसे पहले किस राज्य में लागू किया गया था? तो वो था हैदराबाद, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। देखिए भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, ये भी क्वेश्चन मैंने डाल दिया था क्विज में। ऑप्शन नंबर ए है Warren Hastings, option number B है Lord Canning, option number C है Lord Williams Bentinck, option number D है लॉर्ड डलहौजी। हाँ जी, क्या होगा राइट आंसर? 147 का राइट आंसर बता दो। प्रथम गवर्नर जनरल पूछ रहा है जी, हाँ कौन थे? तो याद रखना प्रथम गवर्नर जनरल पूछ रहा है तो वो थे लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट हो जाएगा दोस्तों। अब क्वेश्चन इस टाइप से भी आएगा कि भारत का प्रथम, प्रथम वायसराय, ठीक है, वायसराय कौन था? अब वायसराय मतलब जान लो, देखो गवर्नर जनरल को क्या हुआ था, भारत अधिनियम के तहत इसको गवर्नर जनरल का नाम चेंज करके वायसराय रख दिया गया था, कुछ नहीं था वायसराय कर दिया गया था। तो लेकिन उसका प्रथम वायसराय कौन था ये बताना है, ठीक है, प्रथम वायसराय कौन था और अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, ये दोनों सेम है, ध्यान रखना। भारत के प्रथम वायसराय और अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, कौन थे, तो वो कौन थे दोस्तों, आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताओ। दोनों सेम हो जाएगा, प्रथम वायसराय और अंतिम गवर्नर जनरल, ठीक है, क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, कौन थे, लॉर्ड कैनिंग थे, याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 48, 148 कहता है सती प्रथा को समाप्त करने का श्रेय किस गवर्नर जनरल को प्राप्त है? सती प्रथा को समाप्त करने का श्रेय किस गवर्नर जनरल को प्राप्त है? दोस्तों जल्दी से करेंगे, अब अब थोड़ा सा जल्दी स्पीड करेंगे। यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर देखते हैं। 148 का राइट आंसर क्या होगा?
तो चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा option number D Lord William Bentinck, ठीक है, वैन बेंटिक, ठीक है, कौन थे? लॉर्ड विलियम्स बेंटिक थे, जो कि सती प्रथा को समाप्त किए थे। याद रखना, सती प्रथा बहुत ही खतरनाक था, जिनका पति मर जाता था उनको भी उसके साथ जिंदा जलाया जाता था दोस्तों सती प्रथा के खिलाफ। फिर इन्होंने खत्म किया तो बहुत अच्छा काम किया था, और इन्हीं के चलते, बहुत सारे अंग्रेजों के चलते हमारा संविधान भी बहुत अच्छे तरीके से बन पाया है। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास कहता है, यानी 149 कहता है, समाचार पत्रों से प्रतिबंध हटाने का श्रेय किसे प्राप्त है? समाचार पत्रों से प्रतिबंध हटाने का श्रेय किसे प्राप्त है दोस्तों? जल्दी से आंसर करके बताओ। ऑप्शन नंबर ए है Lord Williamson Bentinck, option number B है Charles Metcalfe, option number C है Lord Macaulay, option number D है लॉर्ड रिपन। कौन थे? अभी दोस्तों अभी बहुत सारा क्वेश्चन करना है, अभी बहुत सारा क्वेश्चन करना है, बस इसी तरीके से साथ हमारे साथ कॉपरेट रखिए, कॉपरेट करते रहिए। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं क्या हो जाएगा, समाचार पत्रों से प्रतिबंध हटाने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो वो है चार्ल्स मेटकाफ, ठीक है, कौन है? चार्ल्स मेटकाफ, यानी कि बी इसका राइट हो जाएगा, बी वाले का सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, डेढ़ सौ नंबर पे आ गए हैं, डेढ़ सौ नंबर पे आ गए। क्वेश्चन नंबर डेढ़ सौ कहता है, एक सौ वन फिफ्टी कहता है, किस गवर्नर ने व्यपगत, ठीक है, व्यपगत सिद्धांत यानी कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स का प्रतिपादन किया? तो चलिए ऑप्शन भी देख लेते हैं, ऑप्शन पूरा आपको दिख रहा है, अब दिखेगा पूरा option, Lord Lytton, Lord Curzon, Lord Dalhousie या उपयुक्त में से कोई नहीं। किस गवर्नर जनरल ने व्यपगत सिद्धांत का प्रतिपादन किया? हाँ जी, आंसर क्या होगा जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो, एकदम ताबड़तोड़ रखना है दोस्तों। और जितना से ज्यादा से ज्यादा आप लोग शेयर करो, लाइक नहीं करते हो लाइक कर दो, लाइक करने में क्या जाता है, पैसा थोड़े ना लगता है, लाइक और सब्सक्राइब करने में पैसा थोड़े ना लगता है। चलिए तो देख लेते हैं यहाँ पे आंसर, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, किस गवर्नर जनरल ने व्यपगत सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो वो थे लॉर्ड डलहौजी। याद कर लो कौन थे, लॉर्ड डलहौजी, यानी कि आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। बहुत अच्छा, जो लोग सी बता रहे हो उनका राइट है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 151 यानी एक सौ इक्यावन कहता है, भारत में रेलगाड़ी सर्वप्रथम कब चली? भारत में रेलगाड़ी सर्वप्रथम कब चली जी? 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी या 26 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी या 16 अप्रैल अठारह सौ चौवन ईस्वी या 16 अप्रैल अठारह सौ, सॉरी, 26 अप्रैल अठारह सौ चौवन ईस्वी। हाँ जी, जल्दी से कमेंट करके बताइए आंसर। कब हुआ था दोस्तों, कब हुआ था? तो जो लोग, जो लोग, जो लोग, जो लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो, बहुत अच्छा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में भारत में पहली रेलगाड़ी चली थी। और कहां से कहां तक चली थी? थाने से मुंबई तक चली थी। याद रखना, कहां से? थाने से मुंबई तक चली थी, ये भी याद रखना है आपको।
चलिए अगला क्वेश्चन नंबर एक सौ बावन कहता है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने लागू किया? वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने लागू किया था? ऑप्शन नंबर ए है लॉर्ड लिंटन ने, ऑप्शन नंबर बी है लॉर्ड रिपन ने, ऑप्शन नंबर सी है लॉर्ड डर्फिन ने और ऑप्शन नंबर डी है लॉर्ड कर्जन ने। किसने जी वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लागू किया था? हाँ जी, क्या होगा राइट आंसर? तो देखिए यहाँ पे सभी लोग उत्तर करते रहिए, आप सभी लोग ध्यान नहीं दीजिएगा, यहाँ पे आप सभी लोग उत्तर करिए, मैं बाद में कमेंट का सबका चेक करता हूँ, ध्यान देना, ठीक है। इसीलिए मैं अभी बता पाया उन विद्यार्थी का जो कह रहे थे कि सर इंग्लिश मीडियम, बार बार वो कमेंट कर रहे हैं, लेकिन जबकि मैंने उनको बता दिया था कि ये मतलब कि आप लोग कमेंट में बता दो, लाइव कमेंट में नहीं, कमेंट में बता दो, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो इसलिए मैं बाद में कमेंट सबका चेक करते रहता हूँ कि कौन विद्यार्थी क्या बोल रहे हैं सभी का। चलिए, तो इसका right answer option number A जो बता रहे हैं उनका राइट है, लॉर्ड लिम्टन ने किया था। किसने? लॉर्ड लिम्टन ने, लिटन ने। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन कहता है भारत का प्रथम वायसराय था। हाँ जी, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? ऑप्शन नंबर ए है Lord Dalhousie, option number B है Lord Canning, option number C है लॉर्ड माउंटबेटन और ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए आ गया ना, भारत का प्रथम वायसराय, प्रथम वायसराय और अंतिम गवर्नर जनरल दोनों ही सेम थे। देखिए दोनों क्वेश्चन आ गया है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 154 उसको भी करेंगे, पहले इसको देख लेते हैं। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो चलिए देखते हैं आंसर, आंसर मिलाइएगा सभी लोग, कौन थे? तो लॉर्ड कैनिन, अभी मैंने बता दिया, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, पिछले क्वेश्चन में कर लिए थे। चलिए क्वेश्चन नंबर 154 कहता है भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था। सब क्वेश्चन आपको एकदम मिलेगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए है Lord William, William Bentinck, option number B है Lord Canning, option number C है लॉर्ड डलहौजी और ऑप्शन नंबर डी है लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, क्या होगा? चलिए देख लेते हैं आंसर दोस्तों, इसका आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। हाँ जी, क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा लॉर्ड कैनिन। ठीक है, कौन हो जाएंगे? लॉर्ड कैनिन हो जाएंगे। ठीक है, ध्यान रखना, क्या हो जाएगा? लॉर्ड कैनिन, अंतिम गवर्नर जनरल। चलिए क्वेश्चन नंबर 155 कहता है 10 मई अठारह सौ सत्तावन को सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? हाँ जी, 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को सिपाही विद्रोह प्रारंभ हुआ था, ये याद हो गया ईस्वी वाला एक क्वेश्चन तो याद हो गया। अब कहाँ से प्रारंभ हुआ था ये भी याद हो जाए, मजा आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए है बैरकपुर, ऑप्शन नंबर बी है दिल्ली, ऑप्शन नंबर सी है मेरठ, ऑप्शन नंबर डी है कलकत्ता। हाँ जी, आंसर करिए बस दोस्तों, अब ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बचे हुआ, बस चार क्वेश्चन और बचे हुए, जैसा कि मैं फर्स्ट डे में दिखा दिया था कितना एमसीक्यू का क्लास करने वाले हैं।
चलिए तो इसका देख लेते हैं आंसर मिलाइएगा सभी लोग, क्या हो जाएगा 155 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मेरठ से स्टार्ट हुआ था। ठीक है, सिपाही विद्रोह कहाँ से स्टार्ट हुआ, तो मेरठ से। कब हुआ था, तो 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन कहता है मंगल पांडे ने किस सैन्य छावनी में विद्रोह किया? हाँ जी, जो मंगल पांडे था वह किस सैन्य छावनी होता है सैन्य लोग का यानी सेना का, उसमें विद्रोह किया था। Option number A Barrackpore, option number B है शिमला, ऑप्शन नंबर डी सी है दानापुर, ऑप्शन नंबर डी है रामगढ़। हाँ जी, कहाँ पे किया था, जल्दी से आप सभी लोग आंसर बता दो। तो चलो देखते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे क्या हो जाएगा। एक सौ छप्पन का राइट आंसर सभी लोग मिलाइएगा। जो लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो बैरकपुर, उनका राइट है। ठीक है, क्या हो जाएगा, बैरकपुर हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तावन कहता है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? हाँ जी, जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था दोस्तों, सिपाही विद्रोह, उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? हाँ जी, option number A Lord Dalhousie, option number B है Lord Canning, option number C है Lord Lytton, option number D है उपयुक्त में से कोई नहीं। चलिए देख लेते हैं आंसर, इसका आंसर देख लेते हैं। आप सभी लोग कमेंट कर रहे हैं, बहुत अच्छा। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, गेस करिए, गेस करिए जल्दी से, क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, लॉर्ड कैनिन। ठीक है, क्या होगा, लॉर्ड कैनिन। चलिए बहुत अच्छा, ऑप्शन नंबर बी होगा राइट। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 158 कहता है बिहार में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? अब आता है बिहार में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का जो विद्रोह हुआ था उसका नेतृत्व किसने किया था बिहार में? बिहार में option number A Bahadur Shah Zafar, option number B है लक्ष्मीबाई, ऑप्शन नंबर सी है Kunwar Singh, option number D है बेगम हजरत महल। 158, 158 का आंसर बता दो। अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था जी बिहार में? आप लोगों को पता है दोस्तों, बस निखारने की देरी है, परखने की देरी है, दिखाने की देरी है। तो चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, कुंवर सिंह। अब देखो आपको याद आ जाएगा कि हाँ जी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। हाँ दोस्तों सी ही इसका राइट होगा, Veer Kunwar Singh, option number C जो बता रहे हैं उनका राइट है। चलिए जी लास्ट क्वेश्चन और इसका धमाकेदार स्वागत। लास्ट क्वेश्चन को दोस्तों जैसा कि पता है कि हम लोग धमाकेदार करते हैं परफॉर्मेंस। चलिए क्वेश्चन नंबर 159 का आंसर बता दो। कहता है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद मुगल शासक, मुगल शासक, ठीक है, मुगल चाचा मैंने कह दिया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मुगल शासक, ठीक है, सॉरी, मुगल शासक बहादुर शाह को कहाँ निर्वासित कर दिया गया? हाँ जी, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद मुगल शासक बहादुर शाह को, बहादुर शाह जफर को कहाँ पे निर्वासित कर दिया गया था, यानी कि निष्कासित कर दिया गया था? Option number A Andaman, option number B है Kathmandu, option number B C है लंदन, ऑप्शन नंबर डी है रंगून।
तो धमाकेदार ऑप्शन करिए इसका, इसका आंसर धमाकेदार कीजिए ताकि क्वेश्चन भी भूल जाए कि हमने क्या क्वेश्चन करे था, क्या क्वेश्चन इन लोगों से पूछ दिया कि इन लोगों ने इतना आंसर बता दिया। ठीक है, तो चलिए इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर, देखिए मिलाइएगा सभी लोग, ऑप्शन नंबर डी रंगून हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, रंगून हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी वाले का राइट है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और आज के लिए बस इतना ही, अगले वीडियो सीरीज में हम लोग और भी करेंगे, 150, 160 से करेंगे ताकि और भी आगे तक जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत। चलिए।